हेलो दोस्तों, टुडे टॉपिक, आज का टॉपिक है what is fire sprinkler. Fire sprinkler क्या है? Fire sprinkler temperature rating, fire sprinkler का टेम्परेचर रेटिंग क्या होता है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। How does fire sprinkler work, fire sprinkler कैसे काम करता है उसके बारे में हम आज बात करेंगे। Fire sprinkler का फुल डिटेल्स के बारे में आज हम बात करेंगे और आपको हम अच्छे से बताएंगे। देख रहे हैं what is fire sprinkler. Fire sprinkler क्या है? A fire sprinkler और sprinkler head is the component of a fire sprinkler system. Fire sprinkler या fire sprinkler heads fire sprinkler system का एक कंपोनेंट है। Fire sprinkler जो होता है ना, इसके सिस्टम का एक कंपोनेंट है। That discharge water when the effects of a fire have been detected. जब पानी डिस्चार्ज होता है आग के प्रभाव का पता चलता है। Such as when a predetermined temperature has been excess, जैसे कि जब एक प्रीडिटरमाइंड का तापमान पार हो गई हो, जैसे एक माइंड जैसे होता है इसका एक सेंसर जो होता है वो टेम्परेचर पार हो जाता है ना। Fire sprinkler are extensively used worldwide with over 40 million sprinkler heads fitted each year. Fire sprinkler का व्यापक रूप से वर्ल्ड वाइड उपयोग किया जाता है। Fire sprinkler जो है वो पूरा दुनिया में इसका इस्तेमाल किया जाता है। हर साल 40 मिलियन से भी अधिक fire sprinkler हेड्स लगाए जाते हैं, मतलब 40 मिलियन से भी ज़्यादा इसका हर साल सेलिंग होता है और वो लगता है कंस्ट्रक्शन साइट पे, बिल्डिंग में, ऑफिस में, किसी बड़े बड़े हॉस्पिटल में, तो हर जगह fire sprinkler का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब फायर के एक्सीडेंट से बचने के लिए, आग के एक्सीडेंट से बचने के लिए। यहाँ पे fire sprinkler temperature rating, तो fire sprinkler temperature रेटिंग एक होता है कितने पे वो, मतलब जो बल्ब एक होता है ना fire sprinkler में जो बल्ब लगा रहता है उसका एक रेटिंग होता है, उस पर जब हीट लगता है तो वो टूट जाता है और टूटने के बाद fire sprinkler हेड का कैप निकल के और वहाँ से पानी निकलना स्टार्ट होता है। वो वीडियो हम आपको आगे दिखाएंगे, आपको दिखेगा कैसे ये काम करता है। एक बल्ब का कलर कोडिंग भी होता है, colour of fluid within bulb, तो ये बल्ब का कलर कोडिंग भी होता है, अलग-अलग टेम्परेचर वाले जगह पर अलग-अलग बल्ब का इस्तेमाल किया जाता है। फर्स्ट में हम देख रहे हैं ऑरेंज, तो ऑरेंज बल्ब जो होता है ना वो 57 डिग्री सेल्सियस पे काम करता है, 135 फ़ारेनहाइट, 57 डिग्री टेम्परेचर पे ये काम करता है। रेड हम देख रहे हैं 68 डिग्री सेल्सियस पे ये काम करता है, 68 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर वहाँ पे ये सेंस करेगा तो ये बल्ब टूट जाएगा। और ये क्यों टूटता है वो भी हम आपको आगे बताएंगे। एक येलो कलर होता है इसका, ये भी 79 डिग्री सेल्सियस पे काम करता है और 174 फ़ारेनहाइट।
दूसरा ग्रीन है, ये ग्रीन आगे में कलर भी आपको दिख रहा होगा, और ये 93 सेल्सियस डिग्री पे काम करता है और इसका फ़ारेनहाइट डिग्री जो होता है 200 होता है। एक ब्लू होता है, यहाँ पे ब्लू आपको कलर कोडिंग जो दिख रहा है ब्लू, ये तो ये 141 डिग्री सेल्सियस पे काम करता है और 286 फ़ारेनहाइट डिग्री। इसका जो कलर कोडिंग होता है ये ब्लू होता है। ये सब जो है ना नीचे वाला जो भी ये रेटिंग का है, ये 93, 141, 182, ये सब हाई टेम्परेचर वाले जगह पे इसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे पेट्रोकेमिकल रिफाइनरी वगैरह में। वहाँ पे जो sprinkler लगता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट होता है, जो गरम गरम हीटेड लाइन होती है, और वहाँ पर बहुत सारा सिस्टम जब काम करता रहता है तो वहाँ पे ऑटोमेटिक fire sprinkler ये लगता है, और वहाँ पे इससे ज़्यादा अगर टेम्परेचर हीटिंग होता है तो फिर वो fire sprinkler टूट के वहाँ पे काम करता है। तो ये सब हाई टेम्परेचर रेटिंग दूसरे जगह हाई मतलब टेम्परेचर रेटिंग वाले जगह पे इसका इस्तेमाल किया जाता है। और ये ऊपर में जो देख रहे हैं फिफ्टी सेवन सिक्सटी एट, ये सब कंस्ट्रक्शन होम पे मतलब ऑफिस में, हॉस्पिटल में, ये सब मतलब रेड वाला ज़्यादा खास करके हम लोग देखते हैं बिल्डिंग वगैरह में यूज होता है। Fire sprinkler बल्ब, ये fire sprinkler बल्ब है, ये सब जो दिख रहा है आपको ये ये fire sprinkler बल्ब है। इसी का डिग्री है, ऊपर में जो देख रहे हैं फिफ्टी फिफ्टी सेवन डिग्री सेल्सियस पे ये काम करता है। ये सिक्सटी एट, ये फिफ्टी सेवन ऑरेंज वाला काम करता है, और रेड वाला जो है ये सिक्सटी एट, ये अपने घर में यूज होता है सिक्सटी एट वाला। और इसके अंदर क्या फुलफिल है, क्यों टूटता है, वो भी हम आपको बताएंगे अभी। ये सिक्सटी एट डिग्री पे काम करता है, ये सेवेंटी नाइन पे, ये नाइन्टी थ्री पे ग्रीन वाला, और स्काई वन फोर्टी वन डिग्री सेल्सियस और ब्लू वन एट्टी टू डिग्री सेल्सियस पे काम करता है। यही बल्ब fire sprinkler में इस्तेमाल होता है। How does fire sprinkler work, fire sprinkler काम कैसे करता है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। Fire sprinkler work because high heat triggers the sprinkler system. Fire sprinkler काम करता है क्योंकि हाई हीट sprinkler system को ट्रिगर करता है, मतलब हाई हीट sprinkler system ये हीट को सेंसिटिव करता है, मतलब हीट को अपने तरफ आकर्षित करता है, इसके बाद ये काम करता है। When a blaze ignites the air directly above it heats repeatedly. जब एक ज्वाला मतलब जब एक आग लगती है तो हवा सीधे ऊपर यह तेज़ी से गर्म होता है। जब नीचे में आग लगती है किसी बिल्डिंग वगैरह में तो पूरा हवा गर्म हो जाती है, जिससे टेम्परेचर वहाँ का इन्वायरमेंट का टेम्परेचर बढ़ जाता है, वही टेम्परेचर को वो सेंस करता है। Most sprinkler heads Feature a glass bulb filled with a glycerin based liquid. ज़्यादा से ज़्यादा जो sprinkler हेड्स में ग्लिसरीन आधारित लिक्विड से भरा हुआ ग्लास बल्ब होता है। जितने भी बल्ब होता है ना उसमें ज़्यादा ग्लिसरीन एक होता है लिक्विड। ग्लिसरीन लिक्विड जो होता है ना वो बल्ब में फील्ड होता है। ये हीट को जब सेंस करता है तो वो फैलता है और वो फैलता है इसलिए वो शीशा का जो बल्ब होता है वो टूट जाता है। टूटने के बाद कैप बाहर होता है sprinkler का और कैप बाहर होने के बाद वहाँ से पानी निकलना स्टार्ट होता है। अभी आप वो वीडियो देख लीजिए यहाँ पे।
फायर हुआ है और ये फायर जो हुआ है वो सेंस करेगा fire sprinkler. उसके बाद fire sprinkler का बल्ब टूट जाएगा और पानी निकलेगा।
This liquid expands when it comes in contact with air heated to between 135 and 165 degree. 135 से 165 डिग्री के बीच में गर्म हवा के संपर्क में आने पर यह तरल फैलता है। मतलब अंदर जो बल्ब के अंदर जो वो लिक्विड भरा हुआ रहता है ग्लिसरीन, वो हीट को जब सेंस करता है तो वो तरल जो अंदर होता है ना वो फैलता है, वो ज़्यादा जगह लेता है और ज़्यादा जगह लेने के बाद वो शीशा टूट जाता है और फिर अपना पानी का बहाव होता है।